नवोदय की क्लास में आप सबका स्वागत है। आज का जो प्रश्न है, चार सही पाँच बटा आठ ऋण दो सही तीन बटा चार कोष्टक बंद भागित पाँच बटे चार का मान है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसी प्रकार से प्रश्न नवोदय में आते हैं। यदि आप नवोदय की तैयारी करना चाह रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को अवश्य दबाइए। बेल आइकन को दबाएंगे तभी नए नए वीडियो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंचेगा और बेल आइकन को दबाते हैं तो ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए आपकी मदद जो है ऑप्शन करता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में मदद लेने के लिए इसको थोड़ा और सरल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, ये जो है प्रश्न, इसको ध्यान से देखिए। ये bodmas से संबंधित प्रश्न है जिसमें ऋण है, कोष्टक है और भागित का चिन्ह है। तो दोस्तों सबसे पहले आपका टारगेट रहता है कि कोष्टक के अंदर जो भी काम दिया गया है, चाहे जोड़ने का दिया गया है, घटाने का दिया गया है, उसको पहले करना है। यहाँ पर एक ही कोष्टक है, इसको सबसे पहले हम हल करते हैं। तो इसे हमें कुछ नहीं करना है, जो भी काम करना है सबसे पहले इसके भीतर का करना है। तो ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस और बत्तीस पाँच हो जाएगा सैंतीस, सैंतीस बटा आठ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए ऋण का चिन्ह है तो ऋण कर दिए, चार दूनी आठ और आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह बटे हो गया चार, भागित पाँच बटा चार, क्योंकि अभी इस पर हमें कोई काम नहीं करना है। आप देख सकते हैं कि ये जो है घटाने का चिन्ह है और दोनों का हर अलग अलग है, तो क्या करना होगा, दोनों के हर को एक जैसा बनाना होगा। तो एक जैसे बनाने के लिए आप इसका लघुत्तम समापवर्त्य निकालते हैं। तो लघुत्तम समापवर्त्य निकालने के दो तरीके हैं, आप इस प्रकार से लिख सकते हैं या दूसरा जो बड़ी संख्या है उसे देखिए, क्या बड़ी संख्या छोटी संख्या के पहाड़ा में आ रहा है, चार एकम चार, चार दूनी आठ, आठ आ रहा है, अतः इसका जो लघुत्तम समापवर्त्य है आठ ही होगा, आप निकाल के देख सकते हैं। अब यहाँ पर इसका लघुत्तम समापवर्त्य आठ मिल गया, तो हम इसको बनाएंगे आठ, ये तो आठ पहले से ही है, अब ये हो जाएगा सैंतीस ऋण। अब इस चार को भी हमको आठ बनाना है, चार को आठ बनाना है, अर्थात चार का डबल हुआ तो ग्यारह का भी डबल होगा, तो ये हो जाएगा बाईस बटा आठ भागित पाँच बटा चार, ठीक है। अब इसे आसानी से हम घटा सकते हैं, ये हो जाएगा हर समान है तो आठ एक बार, और सैंतीस में से बाईस कम करेंगे तो मिलेगा पंद्रह, ठीक है। इस प्रकार से ये संख्या मिला। अब ये हुआ पाँच बटा चार। अब आप देख रहे हैं कि कोष्टक के अंदर जो दो पद थे जहां पर घटाने का चिन्ह था, उसे हमने घटा करके इस प्रकार से प्राप्त कर लिया। अब जो है कोष्टक को ओपन करेंगे, मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ।
कोष्टक को ओपन करेंगे तो पंद्रह बटा आठ भागित पाँच बटा चार, ठीक है। अब यहाँ पर भाग आ गए हैं तो भिन्न का भाग कैसे करते हैं आपको पता ही है, यहाँ पर video देख लीजिए अगर पता नहीं है तो। तो ये हो जाएगा पंद्रह बटा आठ गुणा चार बटा पाँच। क्यों पलटते हैं, हमने बहुत ही बेसिक तरीका से समझाया है, उसको आप देख लीजिएगा। अब देखिए चार एकम चार, चार दूनी आठ, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, इस प्रकार से तीन बटा दो मिला। अब तीन बटा दो यहाँ पर ऑप्शन में है ही नहीं, तो क्या करेंगे, इसको मिश्र भिन्न में बदलेंगे। तो दो से भाग करेंगे तो हो जाएगा दो एकम दो, एक शेषफल बचेगा और ये, तो इस प्रकार से इसका जो आंसर है कौन सा है, ये आपका आंसर है। तो इसी प्रकार से सरल तरीके से हम गणित को लेकर आ रहे हैं। एक और बात दोस्तों, हम जब नवोदय की तैयारी करा रहे हैं तो प्रश्न को हल कर रहे हैं, इसके साथ ही साथ हम बेसिक मैथ का video लेकर आते हैं। बेसिक मैथ के video को आपको अवश्य देख लेना चाहिए, उससे आपका ये जो सब कॉन्सेप्ट है बहुत ही क्लियर हो जाएगा। हमारे अगले video को अवश्य देखिए, आपका नवोदय में चयन जरूर होगा। धन्यवाद।